Hello friends, welcome all of you on Quality and Fact. Friends, आज की इस वीडियो में मैं एन्टोनियो ग्राम्शी को आपके सामने डिस्कस करने वाला हूं। तो एंटोनियो ग्राम्शी हालांकि पहले से ही आपके, अ, CBSE NET के सिलेबस में भी ये लगे थे और एनटीए में भी है आपके सामने। तो एंटोनियो ग्राम्शी आपके सिलेबस में क्यों लगे हैं, ये आखिर इनके अंदर ऐसी क्या विशेषता थी? तो आपको पता होगा कि क्रिटिकल थ्योरी के ये अग्रदूत माने जाते हैं और नियो मार्क्सिस्ट, पहले नियो मार्क्सिस्ट माने जाते हैं, सिस्टमेटिक नियो मार्क्सिस्ट। और अगर कोई मुझसे पूछे कि आपके फेवरेट दार्शनिक कौन है, तो मेरे सबसे फेवरेट, मेरे आइडल जो दार्शनिक है वो एंटोनियो ग्राम्शी ही है। उसके बाद कार्ल पॉपर और उसके बाद महात्मा गांधी, अंबेडकर, ये सारे। तो एंटोनियो ग्राम्शी मेरे सबसे फेवरेट चिंतकों में से एक है। तो शुरू करते हैं इस वीडियो को। दोस्तों, ग्राम्शी का जन्म इटली में सन अठारह सौ इक्यानवे में हुआ था और ये इटली के एक प्रसिद्ध मार्क्सवादी विचारक हैं। इन्हें क्रिटिकल सिद्धांत यानी क्रिटिकल थ्योरी का अग्रदूत माना जाता है। वे इटली के फांसीवाद से लड़े। इटली में फांसीवाद जब शुरू हुआ था, मुसोलिनी ने जो फांसीवाद, आ, आ, शुरू किया था उससे ये लड़े और उसी के कारण हालांकि इनकी डेथ भी हुई थी। उन्नीस सौ छब्बीस से लेके उन्नीस सौ चौंतीस तक ये फांसीवादी जेल में रहे। बचपन में इनकी खराब सेहत के चलते इनका कद पाँच फीट से भी कम रह गया था। उन्नीस सौ तेरह में इन्होंने समाजवादी दल की सदस्यता ली और उन्नीस सौ पंद्रह से सक्रिय राजनीति में ये आए। तो आप देख सकते हो कितनी कम एज में अठारह सौ इक्यानवे में इनका जन्म होता है और उन्नीस सौ पंद्रह से ये एक्टिव पॉलिटिक्स में आ गए थे। उन्नीस सौ इक्कीस में इन्होंने इटली में पीसीआई कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना की थी। अब क्वेश्चन आपसे पूछ सकते हैं, पीपल कम्युनिस्ट, सॉरी, इसकी फुल फॉर्म आपने देख लेना है, आ, थोड़ी कंफ्यूजिंग है। पीसीआई की स्थापना इन्होंने उन्नीस सौ इक्कीस में की थी। इनकी राजनीतिक सक्रियता के कारण मुसोलिनी ने उन्नीस सौ छब्बीस में इन्हें जेल में डाल दिया और इन्होंने जेल के अंदर थर्टी नोटबुक्स जो कि तीन हज़ार पृष्ठों में लिखी, जिसका नाम इन्होंने द मॉडर्न प्रिंस रखा क्योंकि ये मैकियावली के यथार्थवाद से बहुत ज़्यादा प्रभावित थे। अब मैकियावली का आपने देखा होगा, मैकियावली ने लिखी है द प्रिंस, और मैकियावली भी इटली के ही रहने वाले थे और इटली का समाज सुधार के ऊपर मैकियावली ने काम किया, तो महान आदर्श मानते थे ये, और ये बोलते थे कि मेरे पूर्वज हैं मैकियावली, तो उनकी उस विरासत को मैं आगे बढ़ाऊंगा। और ये थर्टी नोटबुक्स इन्होंने लिखी, इसे प्रिजन नोटबुक भी कहा जाता है। ठीक है, तो इनका जितना भी कार्य है, जितना भी इन्होंने लेखन कार्य किया है, सारा का सारा जेल में मिलने वाले दैनिक अखबारों के खाली पत्रों पर छुपकर इन्होंने किया, क्योंकि इन्हें किसी भी प्रकार के विचार अभिव्यक्ति का अधिकार नहीं था। ये माइंड से इतने ज़्यादा शार्प थे, इनके जो आइडिया थे इतने क्रांतिकारी थे, समाज में परिवर्तन लाने वाले थे कि मुसोलिनी को समझ आ गया अगर ये बंदा बाहर रहा तो ये मेरा फांसीवाद जो है, राष्ट्रवाद की भावना है, उसको तहस नहस कर देगा। इसलिए इसके विचार भी बाहर नहीं आने चाहिए, इसलिए उसे पढ़ने लिखने की कोई सामग्री नहीं दी गई थी। हालांकि उस टाइम दी जाती थी। तो इन्होंने अखबार के ऊपर ही ये थर्टी नोटबुक लिखी है। इन्होंने पूंजीवादी राज्यों में साम्यवादी क्रांति पर विश्लेषण किया, यानी जितने भी पूंजीवादी राज्य आपके यूरोप के अंदर थे, इंग्लैंड, फ्रांस, जर्मनी, इटली या अमेरिका हो गया आपका, वहाँ पे पूंजीवाद किस प्रकार से बढ़ रहा है। और जैसा कि कार्ल मार्क्स बोलते थे कि जहाँ पे पूंजीवाद अपने शीर्ष पे होगा वहाँ पे क्रांति होगी, तो ग्राम्शी ने उसके ऊपर काम किया और इन्होंने बोला कि ऐसा होगा ही नहीं, ऐसा होगा ही नहीं। क्यों नहीं होगा वो मैं आगे आपको डिस्कस करूंगा। और ग्राम्शी ने पूंजीवादी देशों में पूंजीवाद के बने रहने का मूल कारण, अब देखो पूंजीवादी देशों में पूंजीवाद क्यों बना है, उसका मूल कारण पूंजीवादी व्यवस्था द्वारा नागरिक समाज पर आधिपत्य को माना। अब कॉन्सेप्ट ऑफ हेजेमनी, हेजेमनी का सिद्धांत, आधिपत्य का सिद्धांत, ये डायरेक्ट रूप से किससे जुड़ा है, ग्राम्शी से जुड़ा है। अब आधिपत्य क्या होता है वो भी आगे आपको बताता हूँ। कल्चरल हेजेमनी इसको इन्होंने बोला। अक्टूबर 1917 की रूसी क्रांति के पश्चात साम्यवादी विचारक पूरे विश्व में क्रांति के लिए प्रयत्नशील थे, परंतु इटली में साम्यवादी क्रांति के बजाय फांसीवादी व्यवस्था स्थापित होगी। अब लोगों ने क्या, आ, मार्क्स ने क्या बोला था, स्टालिन और आपके जो लेनिन थे उन्होंने क्या बात की थी कि हम पूरे विश्व में क्या करेंगे, पूरे विश्व में साम्यवाद को ले आएंगे। लेकिन यहाँ तो उल्टा ही हो गया, यहाँ तो फांसीवाद आ गया। फांसीवाद तो कम्युनिज्म के बिल्कुल ऑपोजिट साइड पे है, बिल्कुल ऑपोजिट साइड पे। ग्राम्शी के अनुसार फांसीवादी व्यवस्था पूंजीवाद का ही एक रूप है। जो फांसीवादी व्यवस्था है, फांसीवाद क्या है, फांसीवाद के ऊपर भी आपकी क्लियर समझ होनी चाहिए, क्योंकि लोग फांसीवाद को कम्युनिज्म के साथ कभी-कभी इंटररिलेट कर लेते हैं, लेकिन उसका कोई भी सिरा एक दूसरे से नहीं मिलता है। फांसीवाद क्या होता है, <clears throat> मुसोलिनी के शब्दों में बोलो, हिटलर के शब्दों में, किसी के भी शब्दों में बोलो, तो फांसीवाद होता क्या है? फांसीवाद होता है जिसमें अपने राष्ट्र के लिए चरम भावना हो, राष्ट्रवाद जिसमें सबसे ज्यादा प्रबल हो, राष्ट्र ही सब कुछ है, राष्ट्र के लिए अगर एक समुदाय को पूरी तरीके से मारना पड़े तो हम मारने को तैयार हैं, वो है फांसीवाद। जैसे हिंदू नेशनलिज्म, बस हिंदू है हिंदू है, मुस्लिम को हम मान्यता नहीं देते। यही हुआ था आपके जर्मनी के अंदर जब हिटलर ने यहूदियों का सफाया किया था। उन्होंने बोला था कि यहूदी जो है वो सबसे घटिया आपका एक रेस है और जो आपके आर्य है, आर्य महान है, आर्य को ही राज करना चाहिए। और आर्यन राष्ट्रवाद की उन्होंने बात की थी, आर्यन नेशनलिज्म की बात की थी। इसका बेसिक कॉन्सेप्ट फांसीवाद का क्या होता है, ये बाहरी व्यापार को मिनिमम करने की कोशिश करते हैं और आत्मनिर्भर होने की ये बात करते हैं। ये राष्ट्रीय एकता की बात करते हैं, इंटीग्रिटी की बात करते हैं। इंटीग्रिटी के लिए किसी को भी ये मार सकते हैं, दमन कर सकते हैं, मॉब लिंचिंग कर सकते हैं। बहुत सारी कैरेक्टरिस्टिक है वो आगे मैं जब आ, आपको हिटलर और मुसोलिनी की क्लास लूँगा उसके अंदर मैं इसकी पूरी विशेषताएं आपको बताऊंगा एनसीईआरटी के थ्रू। ये कोई मेरी डेफिनेशन नहीं है, आप एनसीईआरटी में भी इसको देख सकते हैं। ठीक है, तो ग्राम्शी ने क्या बोला कि जो आपका फांसीवाद है, फांसीवाद क्या है, पूंजीवाद का ही एक रूप है। ठीक है, क्योंकि पूंजीवाद जब सहमति व लोकतंत्र द्वारा शासन चलाने में असफल होता है तब राज्य को बनाए रखने के लिए वह क्रूर क्रूर शक्ति यानी नेक्ड पावर का प्रयोग करता है। तो फांसीवाद ऐसे नहीं होता है कि एक तानाशाह पैदा हो जाएगा वो पूरा सफाया कर लेगा देश का। जो भी तानाशाह पैदा होता है वो लोगों की सहमति से होता है, इलेक्टेड तानाशाह पैदा होता है वो होता है फांसीवाद। अगर वो इलेक्टेड नहीं है ना तो वो टोटलिटेरियनिज्म कहलाएगा, अथॉरिटेज अथॉरिटेरियनिज्म कहलाएगा। लेकिन ये है फासिज्म, फासिज्म है जनता द्वारा चुना गया तानाशाह। ठीक है, तो इस बात को भी आपने बिल्कुल याद रखना है। मार्क्स के पश्चात लेनिन ने पूंजीवादी देशों में पूंजीवाद के बने रहने का मूल कारण, अब देखो मार्क्स क्या बोलते हैं, आ, मार्क्स के पश्चात सॉरी लेनिन क्या बोलते हैं, लेनिन ने पूंजीवादी देशों में पूंजीवाद के बने रहने का मूल कारण साम्राज्यवाद माना। तो इनकी बुक आपको याद आ गई होगी, capitalism is the highest stage of imperial imperialism, sorry imperialism is the highest stage of capitalism. ठीक है, तो साम्राज्यवाद को इन्होंने माना कि साम्राज्यवाद के कारण ही पूंजीवाद बचा हुआ है। लेनिन ने माना कि साम्राज्यवाद की समाप्ति के पश्चात पश्चिमी यूरोपीय देशों में साम्यवादी क्रांति होगी। अगर आप कॉलोनियलिज्म या इंपीरियलिज्म को खत्म कर दोगे तब भी साम्यवादी क्रांति संभव है, ये लेनिन बात कर रहे थे। लेनिन के अनुसार साम्राज्यवादी युग में पूंजीवादी देश अफ्रीका के विशाल कच्चे संसाधनों का शोषण करते हैं, किंतु जब अफ्रीका के ये देश शोषण के लिए नहीं रहेंगे तब बुर्जुआ वर्ग के लोग अपने ही देश के सर्वहारा वर्ग का शोषण करेंगे। परिणाम स्वरूप पूंजीवादी देशों में भी क्रांति होगी।
लेनिन का कॉन्सेप्ट आपको समझ आ गया होगा। कहीं से भी क्वेश्चन आपसे पूछ ले लेनिन के ऊपर कि साम्राज्यवाद के ऊपर इन्होंने जो imperialism is the highest stage of capitalism, उसमें ये बोलना क्या चाहते हैं, ठीक है, ये यही बोलना चाहते हैं अगर इंग्लैंड में क्रांति नहीं आई है, उस टाइम की बात बोल रहा हूं मैं, अगर इंग्लैंड में अभी तक साम्यवादी क्रांति नहीं आई है उसका कारण क्या है? उसका कारण है भारत, उसका कारण है अफ्रीकी देश, क्योंकि अभी किसका शोषण कर रहे हैं? अभी भारत का शोषण कर रहे हैं, अफ्रीका का शोषण कर रहे हैं। जब अफ्रीका और भारत से संसाधन खत्म हो जाएंगे ना, तो ये शोषणकारी जो इंग्लैंड के अंदर कैपिटलिस्ट है, ये इंग्लैंड के ही अंदर के गरीब लोगों का शोषण करेंगे, तब क्रांति आएगी वहां पे। ये बात कर रहे थे आपके लेनिन, तो ये आपको क्लियर हो गया होगा। हालांकि ग्राम्शी ने रूसी क्रांति की अत्यधिक प्रशंसा की, परंतु उसने ये भी कहा कि रूसी क्रांति की रणनीति का प्रयोग पूंजीवादी देशों में करना सही नहीं है, क्योंकि पूंजीवादी देशों में नागरिक समाज व राज्य का विभाजन स्पष्ट है। अब देखो, पूंजीवादी देशों में क्या है, नागरिक समाज और राज्य का विभाजन स्पष्ट है, इसलिए ये पॉसिबल नहीं है पूंजीवादी देशों में। अब रूस में क्या था, रूस में कोई स्पष्ट विभाजन नहीं था, वहां पे क्या था, अथॉरिटेरियन एक सत्ता थी जो कि हर लोगों को क्या कर रही थी, हर एक व्यक्ति का शोषण कर रही थी वो रूस के अंदर, ठीक है, वो चाहे अमीर हो चाहे वो गरीब हो, हर लोगों का वो शोषण कर रही थी वहां की सत्ता। इसलिए अमीर बुर्जुआ क्रांति हुई वहां पे पहले। आप बुर्जुआ क्रांति आप समझते हो ना, वहां पे कोई मजदूर क्रांति नहीं हुई रूस में पहले, वहां पे बुर्जुआ क्रांति हुई जिसको अक्टूबर क्रांति बोलते हैं, वो एक बुर्जुआ क्रांति थी। बुर्जुआ क्रांति क्या होता है, बुर्जुआ होते कुछ जो अमीर लोगों का एक ग्रुप होता है ना, छोटे मोटे अमीर लोग, उन लोगों ने क्रांति की थी वो राज्य के खिलाफ, ठीक है, कोई मजदूरों ने नहीं की थी वो। इस बात को आपने क्लियर रखना है। वो बुर्जुआ क्रांति थी। बुर्जुआ क्रांति के बाद हुई वहां पे सोशलिस्टिक क्रांति, उसके बाद मजदूरों की वहां पे क्रांति आई। तो ये बात आपने क्लियर अपने दिमाग में बिठा लेनी है, ठीक है। और ग्राम्शी बोलते हैं क्योंकि पूंजीवादी देशों में क्या है, नागरिक समाज अलग है और आपका राजनीतिक समाज अलग है, या जिसे आप राज्य बोलते हैं। नागरिक समाज क्या करेगा, नागरिक समाज वहां पे सोशल जितने भी वर्क है, सोशल वर्क वो करता है, और राज्य क्या काम करता है, वो पॉलिटिक्स को देखता है, आंतरिक और बाहरी कार्यों को देखता है। तो इसमें बिल्कुल स्पष्ट विभाजन है। तो कभी भी आपके जो राज्य है वो डायरेक्ट शोषण नहीं कर रहा है किसी का। तो इसको मैं आगे अच्छे से आपको समझाने की कोशिश करूंगा। रूस जैसे पिछड़े सामंतवादी देश में नागरिक समाज व राज्य का यह विभाजन स्पष्ट नहीं था। मार्क्स की मान्यता के अनुसार आर्थिक रूप से प्रभुत्वशाली वर्ग के द्वारा राज्य पर नियंत्रण एवं आधिपत्य स्थापित किया जाता है। मार्क्स क्या बोलते हैं कि आर्थिक रूप से ही तो आप देखते हैं मटेरियल को इन्होंने बहुत ज़्यादा महत्व दिया है, हर जगह मटेरियल की बात करते हैं कार्ल मार्क्स। तो ये बोलते हैं कि आर्थिक रूप से जो प्रभुत्वशाली वर्ग होता है, आर्थिक इकोनॉमी जो वेल्दी पीपल होता है वही शोषण करते हैं, ये मार्क्स बोलते थे, ठीक है। और उन्हीं का प्रभुत्व होता है, उन्हीं की हेजेमनी होती है राज्य के ऊपर। अतः राज्य पूंजीपतियों के हाथों में शोषण का एक यंत्र है एवं बाध्यकारी शक्ति द्वारा पूंजीपतियों ने राज्य पर अपना नियंत्रण कायम किया है। ग्राम्शी ने मार्क्स की उपरोक्त मान्यताओं में परिवर्तन कर दिया एवं ये मार्क्सवादी विचारों को में पहले विचारक है जिन्होंने मार्क्सवादी विचारों की अत्यंत मौलिक व्याख्या प्रस्तुत की। तो ये पहले व्यक्ति थे कि भाई जो आप बोल रहे हो कि इकोनॉमिक जो वेल्दी पीपल है वो ही सोसाइटी को कंट्रोल करेंगे, ऐसा नहीं है। कोई अब अगर भारत के संदर्भ में बोले तो आपके मोदी जी कोई इकोनॉमी की इकोनॉमिकल वेल्दी पीपल नहीं थे, चाय बेचते थे। तो कार्ल मार्क्स जी आप गलत बोल रहे थे, तो ये इन्होंने उसमें सुधार किया, ठीक है। कैसे सुधार किया वो भी आगे इसमें सब दिया है। ग्राम्शी ने राज्य की उत्पत्ति की व्याख्या करते हुए कहा कि राज्य की उत्पत्ति तीन प्रकार की सामाजिक शक्तियों के मध्य संघर्ष का परिणाम है। राज्य की उत्पत्ति संघर्ष से हुई, ना कि समझौते से हुई। इसको भी आपने पहले समझ लेना है। ग्राम्शी क्या बोलते हैं, सामाजिक संघर्ष से हुई। तो पहले ये चिंतक है, पहले तो सामाजिक समझौते की बात हुई थी, तो ये संघर्ष की बात कर रहे हैं। नंबर एक, वह सामाजिक शक्तियां जो नेतृत्व प्रदान कर रही है। नंबर दो, वो सामाजिक शक्तियां जिनके विरुद्ध संघर्ष किया जाता है, अन्य सहायक व सामाजिक शक्तियां जैसे वैचारिक व सांस्कृतिक नियंत्रण इत्यादि। जब इन पहली तो जो नेतृत्व प्रदान कर रही है यानी जो पावर में है पहला वो, और दूसरी सोशल पावर, पावर में फॉर एग्जांपल बीजेपी है, सोशल पावर में कौन है, सोशल पावर में आपके बहुत सी सोशल ऑर्गेनाइजेशन, आपके रिलीजन हो गया, आपका परिवार हो गया, बहुत से आपको पता है इंस्टीट्यूशन है, ठीक है। तीसरा कल्चरल हेजेमनी जो कि धर्म के द्वारा स्थापित की जाती है, जो कि आपके परिवार के द्वारा भी स्थापित की जाती है, सिविल सोसाइटी के द्वारा। जब इन तीनों के बीच टकराव हुआ, इन तीनों के बीच जब टकराव हुआ तब राज्य की उत्पत्ति हुई, ऐसा बोलते हैं, ठीक है। और उनके अनुसार नागरिक समाज पर आधिपत्य यानी जो सिविल सोसाइटी है उसके ऊपर हेजेमनी बौद्धिक व नैतिक नेतृत्व द्वारा स्थापित होगा। ये हेजेमनी का कॉन्सेप्ट इनका शुरू हो गया, हालांकि आगे भी दिया है इसको, लेकिन इसको यहीं पे आप समझ लो। अब इन्होंने बोला कि नागरिक समाज पर जो हेजेमनी है वो किसके द्वारा स्थापित किया जाएगा, वो जो रैशनल पीपल होंगे, बुद्धिजीवी जो होंगे और नैतिक मूल्यों को जो मानेंगे और उसका नेतृत्व करेंगे, उनके द्वारा हेजेमनी स्थापित की जाती है, जिसमें शैक्षिक, धार्मिक व अन्य सामाजिक संगठनों में आधिपत्य स्थापित किया जाएगा। तथा आधिपत्य शक्ति का सबसे महत्वपूर्ण तत्व है, किंतु ये मूलतः वैचारिक शक्ति है, बौद्धिक व बाध्यकारी शक्ति नहीं है। यानी डंडे के जोर पे आपसे कोई कल्चर को नहीं मनाता है कि आप कल्चर को मानो, ठीक है। ये पीछे से चलता रहा, आपका परिवार बोलेगा जी ये तो हमारे देवता है, इन, इनका पालन करो, हालांकि किसी को पता नहीं क्या देवता है, कोई पता नहीं है, लेकिन परिवार बोल रहा है, आपकी सिविल सोसाइटी बोल रही है आपको ऐसा करना है, आपको बलि देनी पड़ेगी वो सो, तो ये बाध्यकारी तो होती नहीं है, लेकिन ये आपके दिमाग में ऐसी बैठ जाती है कि आप इसको नज़रअंदाज नहीं कर सकते हैं। ग्राम्शी के अनुसार पूंजीवादी राज्य के द्वारा समूचे समाज का प्रतिनिधित्व नहीं किया जाता। ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है कि पूंजीवादी राज्य पूरे समाज का प्रतिनिधित्व नहीं करता, इसलिए उन्होंने नागरिक समाज पर आधिपत्य स्थापित करने के लिए संगठित बुद्धिजीवी या ऑर्गेनिक इंटेलेक्चुअल या साम्यवादी दल की भूमिका को अत्यंत महत्वपूर्ण माना। अब कार्ल मार्क्स तो कहीं भी बात नहीं करते हैं कि कम्युनिस्ट पार्टी होगी या पार्टी होगी। कार्ल मार्क्स तो सीधा बोलते हैं कि मजदूर क्रांति करेंगे, दुनिया भर के मजदूरों इकट्ठे हो जाओ, तुम्हारे पास पाने के लिए कुछ नहीं है, पाने के लिए तुम्हारे पास पूरा जहान है और खोने के लिए सिर्फ बेड़िया है। तो कार्ल मार्क्स क्या बात कर रहे थे कि क्रांति आएगी मजदूरों के द्वारा, लेकिन लेनिन क्या बात करते हैं, लेनिन बोलते हैं साम्यवादी पार्टी, वैसे ही ग्राम्शी भी बोलते हैं कि साम्यवादी पार्टी ही क्रांति ला सकती है, मजदूरों के बस की ये बात नहीं है, ठीक है। और वो लाएंगे कौन? संगठित बुद्धिजीवी। अब ये कुछ ऐसी चीजें हैं, अगर आपको ये समझ आ गई ना ग्राम्शी में, आप मैं बोलूँ आप, आपको क्रिटिकल मार्क्सिज्म समझ आ गया, आपको नियो मार्क्सिज्म पूरा समझ आ गया, तो अब देखो जो नागरिक समाज के ऊपर अगर आपने आधिपत्य करना है, अब नागरिक समाज, आप अपना समाज ले लो, कोई भी समाज आप ले लो, फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ शिमला का समाज ले लेता हूँ। शिमला के अंदर सोसाइटी है आ, आपकी ट्रेड यूनियन, यूनियन तो नहीं बोल पाऊंगा, लेकिन जो आपके व्यापारी एक समाज है, व्यापारी समाज है, व्यापारी समाज में अगर आपको क्रांति लानी है तो आप कैसे लाओगे? ऐसे तो नहीं लाओगे कि सीधा भाषण देने चले गए और लोगों को इकट्ठा किया, ये तो पॉसिबल नहीं है, आम आदमी के बस का काम नहीं है। आपको क्या करना पड़ेगा, ऑर्गेनिक इंटेलेक्चुअल बनाने पड़ेंगे, संगठित बुद्धिजीवी, ठीक है। तो संगठित बुद्धिजीवी क्या होते हैं, हर एक सोसाइटी के अंदर कुछ ऐसे बुद्धिजीवी होते हैं, कुछ ऐसे बुद्धिजीवी होते हैं जिनके अंदर ये कैपेसिटी होती है कि वो समाज को समझा सके, इतनी कैपेसिटी होती है कि उनका लोग सुनते भी है, ठीक है, तो वो उनको बोला जाता है ऑर्गेनिक इंटेलेक्चुअल, ठीक है। अब फॉर एग्जांपल अगर आप कास्ट की मैं बात करूं तो कास्ट के अंदर भी ऑर्गेनिक इंटेलेक्चुअल होते हैं, स्वर्ण समाज के इंटेलेक्चुअल, वो स्वर्ण समाज को क्या करेंगे, जागृत करेंगे, भाई तुम्हारे ऊपर आरक्षण ये वो सो बहुत कुछ आपके ऊपर आ, आ, क्या बोलते हैं आगे चल के ऐसा हो सकता है। उधर से अगर लोअर कास्ट के अंदर भी इंटेलेक्चुअल होते हैं, ऑर्गेनिक इंटेलेक्चुअल, वो अपने पूरे समाज को इकट्ठा करेंगे और कहेंगे कि अगर ये आरक्षण गया तो हम गए। तो इस तरीके से, तो ये ऑर्गेनिक इंटेलेक्चुअल होते हैं जो बुद्धिजीवी होते हैं। कितने टाइप के होते हैं सब कुछ आगे दिया है, आप, आपको ये सारा उसमें समझ आ जाएगा, ठीक है। तो साम्यवादी दल की भूमिका को इन्होंने महत्वपूर्ण माना। इन्हीं के द्वारा आम जनता में वर्ग चेतना व क्रांतिकारी चेतना का विकास किया जाता है। किसके द्वारा? पार्टी के द्वारा। ग्राम्शी ने राज्य के विश्लेषण व क्रांति की संकल्पना में आत्मनिष्ठ व वैचारिक तत्वों को अधिक महत्वपूर्ण माना। आत्म मीन्स अपने से रिलेटेड, ठीक है, आत्मनिष्ठ, ये कोई ऑब्जेक्टिव की बात नहीं करते हैं, ये सब्जेक्टिव की बात करते हैं। उनके अनुसार व्यक्ति की भूमिका निष्क्रिय ना होकर सक्रिय है, यानी हर व्यक्ति क्रांति को लाने के लिए महत्वपूर्ण है। अगर वो दिमाग से प्रिपेयर है, दिमाग से इंटेलेक्चुअल है, उसके अंदर समझ है हमारे लिए ये सही है, हमारे लिए ये गलत है, तभी। ग्राम्शी ने बुद्धिजीवियों की परिभाषा व्यापक रूप में की। समाज में उच्च स्तरीय तकनीकी क्षमता प्रधान लोग एवं ऐसे व्यक्ति जो समाज को निर्देशित करते हैं बुद्धिजीवी कहलाते हैं, इंटेलेक्चुअल कहलाते हैं। ये बुद्धिजीवी उत्पादन, सांस्कृतिक, राजनीतिक व प्रशासनिक गतिविधियों से संबंधित हो सकते हैं। उनके अनुसार संगठित बुद्धिजीवी स्वयं को एक वर्ग का सदस्य मानते हैं और समाज के सभी स्तरों पर अपने दायित्वों के प्रति सचेत होते हैं। ग्राम्शी ने परंपरागत बुद्धिजीवियों को निम्नलिखित रूप में विभाजित किया है। जो ट्रेडिशनल इंटेलेक्चुअल है उनको इन्होंने कितने रूप में विभाजित किया है, तो ये ज़्यादा नहीं है, मेनली इन्होंने दो भागों में बांटा है बुद्धिजीवियों को, इंटेलेक्चुअल। सबसे पहले सृजनात्मक बुद्धिजीवी, क्रिएटिव, ठीक है, क्रिएटिव इंटेलेक्चुअल। सृजनात्मक में कौन आते हैं? कलाकार और विद्वान। आपको क्या लगता है कि कलाकार सोसाइटी में चेंज नहीं ला सकता है? इंटेलेक्चुअल बिल्कुल ला सकता है। अपने मूवीज़ के द्वारा आपने देखी होगी बहुत ही समाज सुधारक मूवियाँ आई है, या फिर इस तरीके की आप अंबेडकर के ऊपर देख सकते हैं, जातीय प्रथा के आ, उसके ख़त्म उन्मूलन के लिए, या फिर नेशनल इंटीग्रिटी के लिए, या फिर सामाजिक बुराइयों को दूर करने के लिए कलाकारों द्वारा भी एक समाज सुधार का काम किया जाता है, तो वो सृजनात्मक होते हैं। विद्वान जितने भी होते हैं, जितने भी स्कॉलर्स हैं, ठीक है, हम आप जितने भी स्कॉलर हैं, हमारा भी एक योगदान रहता है सोसाइटी को या फिर समाज को आगे ले जाने के लिए, उसके अंदर सही और गलत की भावना को विकसित करने के लिए। दूसरे टाइप के बुद्धिजीवी इन्होंने बताया धार्मिक बुद्धिजीवी, जो धार्मिक है, रिलीजियस, ठीक है, इसमें धर्मगुरु, कलाकार जो प्रभुत्वशाली सामाजिक वर्ग से स्वयं को स्वायत्त मानते हैं, धर्मगुरु वगैरह होते हैं, तो उनका भी यही काम होता है कि सोसाइटी को सही दिशा में ले जाए, ठीक है। ग्राम्शी के अनुसार परंपरागत बुद्धिजीवी शासक वर्ग के दृष्टिकोण से पूर्णतः सहमत हो ऐसा आवश्यक नहीं।
समझे या नहीं समझे? अभी अंधभक्ति चली है, लेकिन ग्राम्शी पहले ही बोल गए हैं। अब मोदी जी बोल रहे हैं, जरूरी नहीं है कि आपको उसको मानना ही है। आप, आप, आप अपनी जॉब को देख रहे हैं कि नहीं, अगर मैंने इसके खिलाफ बोला तो मेरी जॉब चली जाएगी या मेरी जॉब भी नहीं लगेगी। कुछ लोगों का है, हमारे यूनिवर्सिटी में मैक्सिमम लोगों का ये है कि हमने अगर बीजेपी के खिलाफ बोला, मोदी के खिलाफ बोला तो हमें जॉब ही नहीं लगेगी। अरे भाई, आप अपना दायित्व निभा नहीं रहे हो, आपको पता है ये चीज़ गलत है, गलत को आप गलत नहीं बोल रहे हो, आप सही को सही नहीं बोल पा रहे हो। जहाँ पे कांग्रेस गलत है वहाँ कांग्रेस का क्रिटिसाइज़ करना विद्वानों का काम है, जहाँ बीजेपी गलत है वहाँ बीजेपी का क्रिटिसाइज़ करना हमारा दायित्व है। तो कभी भी जो लोग लोभ में रहते हैं, अपॉर्चुनिस्ट बनते हैं, वो कभी भी सोसाइटी को आगे नहीं बढ़ा पाते हैं। ठीक है, तो ये कॉन्सेप्ट भी इन्होंने ही दिया है कि ज़रूरी नहीं है कि शासक वर्ग के दृष्टिकोण के साथ उनको समझौता करना ही पड़ेगा। ठीक है, आ, आ, परंतु यह सामान्यतः शासक वर्ग के दृष्टिकोण के साथ समझौता कर लेते हैं। अब देखो, समझौता कर लेते हैं, सामान्यतः कर लेते हैं, क्योंकि मैंने बता दिया कि उनको डर क्या रहता है, पहला तो जान का, फिर उनको अपने सम्मान का, पोस्ट का, इसलिए समझौता करते हैं ये लोग। ठीक है, उनके अनुसार परंपरागत बुद्धिजीवी चेतना चेतन या अचेतन रूप से रूढ़िवादी विचारों का प्रचार करते हैं। अब ये ट्रेडिशनल इंटेलेक्चुअल की बात यहाँ पे हो रही है। ट्रेडिशनल जो इंटेलेक्चुअल, अब मॉडर्न इंटेलेक्चुअल भी है, वो भी आपको बताऊंगा। ट्रेडिशनल जितने भी धार्मिक है, आपके धर्मगुरु मैंने आपको यहाँ पे बता दिया है, आपके कलाकार, विद्वान, आपके धार्मिक बुद्धिजीवी, गुरु, या फिर आप देख सकते हैं इंडिया, इंडिया में बहुत से ऐसे संगठन हैं, आरएसएस, आपका वीएचपी, विश्व हिंदू परिषद, बहुत से ऐसे संगठन हैं जो साठ-गांठ कर लेते हैं और रूढ़िवादी विचारों का प्रचार करते हैं। तो ये ट्रेडिशनल इंटेलेक्चुअल का इन्होंने उदाहरण दिया है। ग्राम्शी के अनुसार महान बुद्धिजीवियों के मस्तिष्क में महत्वपूर्ण विचार उत्पन्न होते हैं। ये विचार दूसरे स्तर के बुद्धिजीवियों को स्थानांतरित किए जाते हैं। ठीक है, तो जितने भी महान विचार आते हैं, मैं नहीं बोलता हूँ कि आरएसएस के लोग खराब हैं, मैं कभी नहीं बोलता हूँ ये चीज़, लेकिन उनकी कुछ नीतियाँ ऐसी है कि हिंदुइज्म को ही बढ़ावा देना या फिर दूसरे मल्टीकल्चरलिज्म को वो नहीं मानते, उस जगह पे उनका मैं विरोध करता हूँ, बाकी मुझे कोई दिक्कत नहीं है उनसे। ठीक है, आपको मल्टीकल्चरलिज्म को तो मानना पड़ेगा, आप ज़रूरी नहीं है कि हिंदू हिंदू ही करो, आपको मुस्लिम भी तो करना पड़ेगा, सिख, हर धर्म का आपको सम्मान करना पड़ेगा, क्योंकि हर एक इंसान की यहाँ पे अपनी एक डिग्निटी है, अपनी मान्यता है, आपको मान्यता देनी पड़ेगी, अदरवाइज आपका, आपकी आलोचना होती ही रहेगी। ठीक है, तो आप इंटेलेक्चुअल देखो कि जो बुद्धिजीवी स्थानांतरित करते रहते हैं विचारों को आगे से आगे, आगे से आगे ट्रांसफॉर्म या ट्रांसफॉर्मेशन इसकी होती रहती है, जैसे अध्यापक, पत्रकार एवं राजनीतिक कार्यकर्ता इत्यादि। उनके अनुसार सर्वहारा वर्ग की नई संस्कृति का प्रचार प्रसार संगठित बुद्धिजीवी वर्ग के द्वारा किया जाएगा। समझिए इस बात को आप कि सर्वहारा वर्ग की जो नई संस्कृति है ना, उसका निर्माण कौन करेंगे? यही लोग करेंगे। ठीक है, बुद्धिजीवी। अतः ग्राम्शी ने साम्यवादी दल का सिद्धांत प्रतिपादित करते हुए कहा कि इटली वासियों को राजनीतिक प्रशिक्षण दिया जाएगा। जितने भी इटली इटली वासी हैं उनको क्या है, राजनीतिक प्रशिक्षण दिया जाएगा। आधुनिक बुर्जुआवादी समाज में आधुनिक प्रिंस की आवश्यकता है जो पूंजीवादी देशों में साम्यवादी शासन को स्थापित करेगा। तो ये इन्होंने प्रिंस के अंदर लिखा है, जो मॉडर्न प्रिंस, मॉडर्न प्रिंस इन्होंने स्टेट को बोला है, ठीक है। इन्होंने डायरेक्ट नहीं बोला क्योंकि इन्हों इनको पता था अगर मैंने डायरेक्ट लिख लिया ऐसे आ, आ, राज्य के खिलाफ तो तो मारा गया, इसलिए इन्होंने राज्य को मॉडर्न प्रिंस, और इन्होंने क्या है आ, बहुत ही इंटेलेक्चुअल या फिर इनडायरेक्टली ज़्यादातर बात की है ताकि जल्दी से बात किसी के भेजे में ना घुसे और जल्दी से मारा ना जाऊं, ठीक है। इस तरीके से इनकी लेखनी थी। राज्य की सापेक्ष स्वायत्तता का सिद्धांत, रिलेटिव ऑटोनॉमी का सिद्धांत, हालांकि मार्क्स से लिया इन्होंने, ठीक है, मार्क्स से लिया है, लेकिन इन्होंने भी इसके ऊपर काम किया है। ग्राम्शी द्वारा मार्क्स के आधार व संरचना का विश्लेषण, ठीक है, आधार और संरचना क्या है कार्ल मार्क्स की, मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके लिए चीज़ है आधार और संरचना। तो ये कार्ल मार्क्स की अगली वीडियो में बताऊंगा क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा समझाने में। ग्राम्शी ने आधार तथा संरचना के संबंधों की व्याख्या नवीन रूप में प्रस्तुत की। आधार व संरचना के मध्य का गैर मार्क्सवादी विचार निम्नलिखित है। गैर मार्क्सवादी क्या है? मार्क्सवादी अगर आप बात करो तो मार्क्स मटेरियल की बात करते हैं, भौतिक तत्वों की बात ज़्यादा करते हैं। तो गैर मार्क्सवादी यानी इन्होंने भौतिक को कहीं, मटेरियल को इन्होंने कहीं ना कहीं कम करके उसके अंदर क्या है, सोशली कल्चरली इवेंट को जोड़ दिया, जिसे गैर मार्क्सवादी कहा जा रहा है। अब देखो, अब मुझे नहीं लगता है आपको आपको इजीली यहाँ पे मार्क्स का आधार और संरचना समझ आ जाएगा, आ जाएगा आपको। संरचना के द्वारा आधार का निर्धारण होता है। जो स्ट्रक्चर है, स्ट्रक्चर के द्वारा ही बेस तैयार होता है, ये बात कर रहे हैं। दूसरा, संरचना व आधार दोनों समान रूप में अंतःक्रिया करते हैं, जबकि मार्क्सवादी विचार में आधार के द्वारा संरचना का निर्माण होता है, जिसमें आर्थिक पक्ष सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। अब देखो, आधार क्या माना है कार्ल मार्क्स ने? इकोनॉमी को आधार माना है, मटेरियल चीजों को आधार माना है। अगर आप देखो आपका आधार क्या है, मटेरियल है ना। तो अगर आप एंशिएंट टाइम की बात करो तो एंशिएंट टाइम में क्या था, आप आपकी जो आपका जो आधार था, आपकी इकोनॉमी किस पे आधारित थी? भेड़ बकरी या फिर पशुपालन पे, ठीक है, कृषि के ऊपर आधारित थी। तो आधार उस टाइम क्या था? कृषि। कृषि के ऊपर संरचना, उस बेस क्या तैयार हुआ?
सामंतवादी फ्यूडल सिस्टम उसके ऊपर पैदा हुआ कृषि के ऊपर। उसके बाद आधार क्या हुआ, आप मिडिल एज की बात करें, आधार हो गया इंडस्ट्री, इंडस्ट्री आपका आधार हो गया। आधार के ऊपर संरचना क्या बनी, आधार के ऊपर संरचना बनी जितनी भी इंडस्ट्री आपकी बनी, जिसको आगे जाके बोला गया पूंजीवाद। आधार थी आपकी इंडस्ट्री, इंडस्ट्री से आपका संरचना क्या बनी, पूंजीवाद की संरचना। तो वैसे ही आधार और संरचना का ये कॉन्सेप्ट है, थोड़ा टफ है, लेकिन अगर आपने इसको अच्छे से समझ लिया तो आपको ज़्यादा इसमें दिक्कत नहीं आएगी। ठीक है। ग्राम्शी ने आधार व संरचना के संबंध को राज्य के सापेक्ष स्वायत्तता के सिद्धांत के रूप में माना है। इसमें ग्राम्शी ने समाज व इतिहास के भौतिक व वैज्ञानिक विश्लेषण के बजाय कॉन्शियसनेस को अधिक महत्वपूर्ण माना। तो कार्ल मार्क्स ने क्या किया, भौतिक और वैज्ञानिक विश्लेषण किया था, लेकिन चेतना को जो सबसे ज्यादा बल दिया वो बल दिया ग्राम्शी ने। ग्राम्शी इटली के प्रसिद्ध दार्शनिक क्रोचे से प्रभावित थे। उनके अनुसार समाज को समझने के लिए मानवीय संबंध ज्यादा महत्वपूर्ण है। क्रोचे के अनुसार अगर आपको समाज को समझना है तो मानवीय संबंधों को पहले समझना पड़ेगा। अगर मानवीय संबंध वहां पे अच्छे हैं, लोग प्यार से रहते हैं, तो समाज भी वहां पे अच्छा होगा। ये बात क्रोचे करते हैं। हालांकि पहले भी कई दार्शनिकों ने ये बात की थी, ठीक है, लेकिन इन्होंने आधार और संरचना के ऊपर इसको लागू किया क्रोचे ने। उनके अनुसार समाज को समझने के लिए मानवीय संबंध ज्यादा महत्वपूर्ण है। ग्राम्शी ने कहा कि राज्य की व्याख्या केवल आर्थिक कारकों के आधार पर समझना पर्याप्त नहीं है, जैसा कि मार्क्स कहा करते थे, अपितु धार्मिक, सामाजिक व सांस्कृतिक अन्य कारक भी राज्य को प्रभावित करते हैं। मार्क्स के अनुसार राज्य एक परजीवी संस्था है जो मूलतः शोषण का एक यंत्र है जो मजदूरों के खून को खाकर पलती है। अब मार्क्स ने परजीवी संस्था बोला है ना, परजीवी का मतलब क्या होता है? परजीवी जो दूसरों के ऊपर जीवित है। फॉर एग्जाम्पल इंसान क्या है? इंसान एक परजीवी है, क्योंकि या तो ये दूसरों को, जानवरों को खाएगा या फिर फसल को खाएगा, अपने आप तो नहीं अपना पोषण कर सकता है जैसे कि आपके पेड़ पौधे करते हैं, ठीक है। तो इंसान भी एक परजीवी है, वैसे ही स्टेट भी एक परजीवी है जो कि मजदूरों के खून को खाकर पल रही है, उनका शोषण करके पल रही है, इसलिए शोषण की संस्था इसको माना कार्ल मार्क्स ने, ठीक है। ग्राम्शी के अनुसार राज्य के बने रहने का मूल कारण नागरिक समाज, सिविल सोसाइटी के आधार पर प्रभावी रूप से विश्लेषित किया जा सकता है। अब कार्ल मार्क्स क्या बोलते थे, राज्य कैसे बना हुआ है, ये शोषण के द्वारा बना है, लोगों का खून पी के बना है। लेकिन ग्राम्शी क्या बोलते हैं कि राज्य इसलिए बना है क्योंकि इसका आधार सिविल सोसाइटी है। सिविल सोसाइटी के अंदर ऐसे लोग हैं जो राज्य को मानते हैं। सिविल सोसाइटी के अंदर पूंजीवादी है, सिविल सोसाइटी के अंदर ही पूंजीवादी है जो इस व्यवस्था को बनाए रखने, रखना चाहते हैं। ठीक है, इसलिए राज्य केवल बाध्यकारी संस्था नहीं है अपितु वैचारिक संस्था भी है। अतः राज्य का आधार केवल भौतिक तत्वों में नहीं अपितु वैचारिक तत्वों में भी देखा जा सकता है। सापेक्ष स्वायत्तता का आशय है राज्य केवल आर्थिक कारकों पर निर्भर नहीं है। ठीक है, कहने का आशय है कि राज्य आर्थिक कारकों के अतिरिक्त अन्य कारकों पर भी निर्भर है। उसके अनुसार अन्य कारक का आशय सभ्य समाज की सहमति से है। अर्थात पूंजीवादी राज्य का, जो पूंजीवादी राज्य का बने रहना केवल उसके आर्थिक वर्चस्व के परिणाम स्वरूप नहीं, बल्कि पूंजीवादी राज्य के बने रहने में समाज की सहमति सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण होती है। तो आपको हालांकि समझ आ गया होगा, लेकिन नहीं आया है, क्लैरिटी आगे आपको इसमें मिल जाएगी। यहाँ पे ध्यान देने योग्य बिंदु ये है कि वह राज्य को निरपेक्ष रूप में स्वायत्त, स्वायत्त नहीं बोलता है, टोटल ऑटोनोमस नहीं मानता है, रिलेटिव ऑटोनोमस मानता है। ठीक है, सापेक्ष स्वायत्तता यानी राज्य आर्थिक कारकों से निश्चित रूप से प्रभावित होता है, लेकिन केवल आर्थिक कारक मात्र से नहीं बल्कि अन्य कारकों से भी। इसलिए टोटल ऑटोनोमस नहीं है, रिलेटिव ऑटोनोमस है। कहने का आशय है कि यदि आर्थिक कारक राज्य को प्रभावित करते हैं तो राजनीतिक कारक भी आर्थिक गतिविधियों को प्रभावित करते हैं। रिलेटिव है एक दूसरे से। आर्थिक कारक राजनीतिक कारक कारक पे डिपेंड है और राजनीतिक कारक क्या है, आर्थिक कारक कारक से रिलेटेड है। ठीक है, अब देखो इसको कैसे समझ सकते हैं आप। अगर आपका अंबानी, अडानी, जितने भी बड़े-बड़े उद्योगपति है, ये आपकी गवर्नमेंट को सपोर्ट नहीं करते तो गवर्नमेंट कोलैप्स कर जाएगी। अगर ये राजनीतिज्ञ इन लोगों का समर्थन नहीं करते, इनको ठेके नहीं देते तो पूंजीवादी मर जाएंगे। तो रिलेटिव ऑटोनॉमी है ना, रिलेटिव है ना एक दूसरे से। तो यही बात करना चाह रहे हैं यहाँ पे ग्राम्शी। ठीक है, ग्राम्शी के अनुसार वर्ष 1917 की अक्टूबर क्रांति निर्णायक रूप में साम्यवादी इतिहास में एक प्रशंसनीय घटना है, लेकिन ग्राम्शी ने इस बात पर भी जोर दिया है कि क्रांति की जो रणनीति सोवियत संघ में प्रयोग की गई उसे अन्य पूंजीवादी देशों में नहीं प्रयोग किया जा सकता, क्योंकि विकसित पूंजीवादी देशों में सभ्य समाज और राज्य के मध्य मध्य अंतर स्पष्ट होता है। इसलिए पूंजीवादी देशों में क्रांति का आशय राज्य पर नियंत्रण से नहीं हो सकता, बल्कि पूंजीवादी देशों में क्रांति सभ्य समाज में आधिपत्य द्वारा ही लाई जा सकती है। इसी संकल्पना को ग्राम्शी ने गतिशील युद्ध व स्थितियों में के मध्य युद्ध की संज्ञा दी। गतिशील युद्ध, डायनेमिक वॉर और स्थितियों के मध्य युद्ध की संज्ञा दी है। उसके गतिशील युद्ध का आशय है, डायनेमिक जो वॉर है उसका आशय है जिस तरह से सोवियत संघ में क्रांति हुई, जहां सर्वहारा वर्ग ने राजनीतिक और आर्थिक शक्ति पर नियंत्रण स्थापित कर लिया, लेकिन विकसित पूंजीवादी देशों में ग्राम्शी स्थितियों के मध्य युद्ध की संकल्पना देता है, जिसका अभिप्राय है कि सर्वहारा वर्ग पहले सभ्य समाज पर अपना आधिपत्य स्थापित करेगा। समझ रहे हो ना आप? सबसे पहले क्या करेगा, जो आपका सभ्य वर्ग है, जो आपका जिसको मिडल क्लास भी बोला जाता है, उसके ऊपर पहले मजदूरों को अपना कंट्रोल करना पड़ेगा, ठीक है। उसके पश्चात स्वाभाविक रूप से राज्य पर उसका नियंत्रण हो जाएगा, क्योंकि मिडल जो क्लास है उसी में ज़्यादातर जनता होती है। अब आपके पूंजीपति तो एक, एक या दो परसेंट है, मिडिल क्लास में ही आपके सिक्सटी सेवेंटी परसेंट लोग हैं। अगर उसके ऊपर पूंजीपति जो आपके श्रमिकों का नियंत्रण हो जाता है तो आप ऑटोमेटिकली युद्ध जीत चुके हैं। ग्राम्शी की क्रांति की संकल्पना, स्थितियों का युद्ध। अब स्थितियों का युद्ध क्या है, ठीक है, क्रांति की संकल्पना क्या है। ग्राम्शी ने वर्ष 1919 व 1920 के मध्य कारखाने परिषद के विचार पर महत्वपूर्ण बल दिया। ये कारखानों में जो परिषद बनती है, किंतु ये भी उल्लेखनीय है कि फैक्ट्री परिषदें ट्रेड यूनियनों के बिना आ, के बिल्कुल भी समान नहीं है। फैक्ट्री परिषद की निम्नलिखित विशेषताएं, तो फैक्ट्री परिषद से भी आपसे क्वेश्चन आ सकता है, तो इसको भी आपने समझ लेना है। किसी खा आ, किसी कारखाने में सभी श्रमिकों के प्रतिनिधि निर्वाचित होते हैं और परिषद का कार्य शिक्षात्मक भी है। फैक्ट्री परिषद द्वारा श्रमिकों को प्रशिक्षण देकर कारखाने को नियंत्रित करने के उपाय बताए जाते हैं। परिषदों के द्वारा श्रमिकों के मध्य अनुशासन का निर्माण करते हुए उन्हें साम्यवादी शिक्षा दी जाती है। वर्ष 1920 तक फैक्ट्री परिषदों को कुछ मात्रा तक सफलता प्राप्त हुई। ये परिषदें क्रांतिकारी शिक्षा हेतु महत्वपूर्ण माध्यम माने गए। कालांतर में इस बिंदु पर अत्यधिक विवाद हुआ कि ग्राम्शी ने दल को ज्यादा महत्व दिया या फैक्ट्री परिषद को। विचारकों के अनुसार ग्राम्शी ने दल को ज्यादा महत्व दिया है, अतः उसे लेनिन की भांति दल के महत्व को स्वीकार किया। ठीक है, उसने क्या किया, लेनिन की भांति दल के महत्व को स्वीकार किया तथा संगठित दल के द्वारा साम्यवादी क्रांति संभव है ये बात की। उनके अनुसार साम्यवादी क्रांति के लिए नागरिक समाज ज्यादा महत्वपूर्ण है, यानी जो साम्यवादी क्रांति है ये श्रमिकों के द्वारा नहीं आएगी, ये नागरिक समाज के द्वारा ही आएगी, जो सहमति मूलक संरचना है। नागरिक समाज पर बुद्धिजीवियों द्वारा स्थितियों के युद्ध द्वारा नियंत्रण होगा, जिसका अभिप्राय निम्नलिखित है। तो यहाँ पे थोड़ा सा आपको रोक रहा हूं बीच में कि सबसे पहले सिविल सोसाइटी, मुझे लगता है आपको यहाँ पे क्लियर होना चाहिए कि सिविल सोसाइटी की डेफिनेशन क्या होती है।
दोस्तों सिविल सोसाइटी का मतलब होता है नागरिक समाज, जिसमें हम लोग रह रहे हैं। आप मोटे तौर पे समझो, आप एक गांव में रह रहे हैं तो आप एक नागरिक समाज के अंदर रह रहे हैं। नागरिक समाज के अंदर आपका गांव आ जाता, ये पॉलिटिकल नहीं है, आप पॉलिटिक्स को इसमें नहीं जोड़ना है। आपका गांव आ जाता है, आपकी पंचायत आ जाती है, आपका परिवार आ जाता है, आपका पीयर ग्रुप आ जाते हैं, आपके स्कूल आ जाते हैं। ये सारे के सारे क्या है, ये सिविल सोसाइटी के पार्ट है, ठीक है। तो सिविल सोसाइटी के द्वारा एक इंसान के व्यवहार को नियंत्रण, नियंत्रित किया जा रहा है, ठीक है। उसको बताया जा रहा है क्या तेरे लिए अच्छा है, क्या तेरे लिए गलत है, तेरे लिए नियम बनाए जा रहे हैं, ठीक है। ये बताया जा रहा है सिविल सोसाइटी के द्वारा। धर्म, धर्म भी एक इंस्टीट्यूशन है सिविल सोसाइटी का। जाति, जाति इंस्टीट्यूशन है, ठीक है। स्कूल में आपका, अ, बिहेवियर मॉडिफाई किया जाता है कि आप अच्छा काम करो, ये करो, जो मतलब धर्म के अनुसार चलो। अब धर्म क्या है उसकी डेफिनेशन तो नहीं दे सकते हैं, हो सकता है धर्म के अंदर गलत चीज़ें भी लिखी हो, लेकिन आप तो मान रहे हो बिकॉज आपको बचपन से लेके उस तरीके से सिविल सोसाइटी ने ट्रेंड किया है, ठीक है। तो परिस्थितियों द्वारा युद्ध पे वापस आते हैं। नंबर एक, परिस्थितियों के अनुसार रणनीति परिवर्तित करना और छिपकर संघर्ष करना। परिस्थितियां आप देखोगे कि कैसी परिस्थिति समाज के अंदर है, अगर हमने अभी युद्ध किया हो सकता है सारे लोग हमारे खिलाफ हो जाए। अगर परिस्थितियां ऐसी बनी है कि समाज में हाहाकार म-, मची है, राज्य में, राज्य ने लूट मचा रखी है, महंगाई बढ़ रही है, तो अगर वो परिस्थिति है तो आप संघर्ष कर सकते हैं, छिपकर संघर्ष करते हैं। गोरिल्ला टैक्टिक्स भी बोला जाता है। स्थितियों का युद्ध लोगों के सहमति के द्वारा किया जाता है। स्थितियों का जो युद्ध है, पहले लोगों की कंसेंट ली जाएगी, भाई हम ऐसा ऐसा काम कर रहे हैं यहाँ पे इस पंचायत के अंदर, इस पंचायत के अंदर ऐसे ऐसे क्या है घोटाले हुए हैं, आप हमारे साथ हो कि नहीं हो, पहले उनकी सहमति बनाई जाएगी। अगर सहमति नहीं बनाई तो कैपिटलिस्ट सारे लोगों को अपने साथ करके आपको मरवा भी सकते हैं। तो सबसे पहले क्या करेंगे आप, नागरिक समाज पर उनके विच-, विचार पर नियंत्रण करेंगे, सहमति पर। स्थितियों का युद्ध वैचारिक युद्ध है, विचार का युद्ध है ये, जिसके द्वारा नागरिक समाज पर नियंत्रण किया जाता है। विचारों के द्वारा ही नागरिक समाज पर नियंत्रण किया जाता है। कोई बहुत बड़ा पूंजीवादी ऐसे नियंत्रण नहीं कर सकता है, गालियां ही मारते लोग। पूंजीवादी देशों में स्थितियों का युद्ध बेहतर विकल्प है क्योंकि यहाँ राज्य व समाज के मध्य स्पष्ट अंतर है व इन राज्यों में राज्य शक्तिशाली है जिनके विरुद्ध सीधा संघर्ष अव्यवहारिक है। आप सीधा संघर्ष करोगे ना पूंजीवादी राज्यों में, सीधा गोली से उड़ा देंगे आपको, इसलिए वहां पे स्थितियों का युद्ध ही आपके लिए उपयोगी है। ग्राम्शी के अनुसार रूसी क्रांति गतिशील युद्ध का उदाहरण है। डायनेमिक जो युद्ध है उसका उदाहरण है रूसी क्रांति। गतिशील युद्ध की विशेषताएं आप देख लीजिए। आमने सामने की लड़ाई, अब देखो डायनेमिक जो वॉर होता है उसमें आमने सामने की लड़ाई है, इधर से रावण की सेना उधर से राम की सेना लड़ गए बीच में और हो गया काम। वैसे ही रूस के अंदर हुआ था, ठीक है।
राज्य व सरकार पर नियंत्रण स्थापित कर लेना, ठीक है। जब आप युद्ध जीत जाओगे आप क्या करोगे, राज्य या तो राज्य अपने हथियार लोगे, जैसे आपका इटली का उदाहरण ले लो, जर्मनी, जापान, वो क्या है पूरा का पूरी टेरिटरी फ्रांस को ही अपने अंडर ले लिया, पोलैंड को ही अपने अंडर ले लिया, सरकारें अपने अंडर कर ली। तो ये डायरेक्ट युद्ध का एक उदाहरण है। रूस में ये सफल हुआ क्योंकि वहाँ राज्य व नागरिक समाज के मध्य स्पष्ट विभाजन नहीं था। तो इस बात को आपने बिल्कुल याद रखना है। अब ये कॉन्सेप्ट ऑफ हेजेमनी मुझे सबसे अच्छा लगा, सबसे रेलिवेंट लगा और मैं तो बहुत ज़्यादा फॉलो करता हूँ। आपको लगे ना लगे वो तो आप पे डिपेंड करता है। कॉन्सेप्ट ऑफ हेजेमनी, ग्राम्शी की आधिपत्य की संकल्पना। दोस्तों ग्राम्शी के अनुसार आधिपत्य का आशय नेतृत्व में है। ये नेतृत्व आम नागरिकों की सहमति द्वारा होगा। कहने का अभिप्राय है कि ग्राम्शी आधिपत्य का नकारात्मक अर्थ स्वीकार नहीं कर रहे हैं, बल्कि आधिपत्य को प्रभुत्व के रूप में देख रहे हैं। प्रभुत्व यानी लोगों के व्यवहार के ऊपर नियंत्रण करना, उनको समझाना धर्म के द्वारा कि आप अगर धर्म का पालन करोगे तो आपके लिए अच्छा होगा, आपको मोक्ष मिलेगा, आपको ये मिलेगा, आपको वो मिलेगा। लेकिन उनका मूल कारण क्या है? धर्म का मूल कारण ये है कि हमारे मंदिर, हमारी जो दुकानें ये चलती रहे और लोगों के दिमाग में बस ये रहे कि आपको परमात्मा मिलेगा। भाई परमात्मा तो आपके अंदर है, भगवान आपके अंदर है, मंदिरों में नहीं मिलेगा। तो ये कॉन्सेप्ट, ये हेजेमनी का ही कॉन्सेप्ट है, धर्म का जो कॉन्सेप्ट है, ठीक है। सेकंड देखते हैं, ग्राम्शी ने पूंजीवादी समाज का विश्लेषण करते हुए उसके स्वरूप व प्रभाव को स्पष्ट करने में आधिपत्य की संकल्पना का प्रयोग किया। पूंजीवादी राज्य का सशक्त होने का कारण केवल आर्थिक रूप में प्रभुत्वशाली होना ही नहीं है, ना ही पूंजीवादी राज्य केवल शक्ति के प्रयोग के द्वारा बना हुआ है। कहने का अभिप्राय ये है कि पूंजीवादी राज्य को नागरिक समाज का समर्थन प्राप्त है, क्योंकि इस पूंजीवादी राज्य ने नागरिक समाज, नागरिक समाज में ट्रेड यूनियन, विश्वविद्यालय, चर्च, परिवार बहुत से आ जाते हैं, के माध्यम से पूरे समाज के ऊपर अपना आधिपत्य नियंत्रण किया है। तो आप सोचोगे कि पूंजीवाद को उखाड़ फेंकना है हमने, अभी जो ये अंबानी अडानी ये एक परसेंट जो लोग है, सेवेंटी थ्री परसेंट प्रॉपर्टी इंडिया की इन्होंने पकड़ ली है। आपने देखा होगा ऑक्सफैम की रिपोर्ट आई है, सेवेंटी थ्री परसेंट प्रॉपर्टी जो इंडिया की है ये इन्हीं एक परसेंट लोगों के हाथ में चली गई है। बाकी के जो बचे नाइन्टी नाइन परसेंट लोग वो कितने परसेंट पे जी रहे हैं? सत्ताईस परसेंट पे। क्या ये, ये न्यायप्रिय सोसाइटी है? क्या हमारा समाज में न्याय है? बिल्कुल भी नहीं है। तो ये आपको समझना पड़ेगा इन चीज़ों को। तो ये किसके द्वारा स्थापित किया गया है? ये आधिपत्य किसके द्वारा स्थापित किया गया है कि हम आज अंबानी के खिलाफ, अडानी के खिलाफ या फिर इस शोषण के खिलाफ नहीं बोल रहे, ये ट्रेड यूनियन के द्वारा, ठीक है। बहुत सारे ट्रेड यूनियन है, ये भी आधिपत्य स्थापित करते हैं। विद्यालयों में हमें ये बताया गया कि राज्य का हमें सम्मान करना चाहिए, वो करना चाहिए, सो करना चाहिए। चर्च हमें बताता है, चर्च तो यहाँ पे ये वेस्ट के संदर्भ में है, लेकिन इंडिया के संदर्भ में मंदिर है।
मंदिर में ही तो हमें बोला गया है कि हमें शांत रहना चाहिए, हमें गुस्सा नहीं करना चाहिए, हमें ये नहीं करना चाहिए, वो नहीं करना चाहिए, ठीक है। परिवार हमें बोलता है भाई आप क्यों झगड़े में पड़ते हो, परिवार हमें समझाता है भाई एक परसेंट लोग ले गए प्रॉपर्टी, तिहत्तर परसेंट, तुझे क्या फर्क है, तुझे तो खाने को मिल रहा है, ठीक है। परिवार हमें समझाएगा तू क्यों झगड़े में पड़ता है, इस तरीके का कॉन्सेप्ट है हेजेमनी का, ये ऐसे स्थापित किया जाता है। इसलिए ग्राम्शी के अनुसार आधिपत्य का आशय सांस्कृतिक आधिपत्य से है, कल्चरल हेजेमनी से है, कि कल्चर के आधार पे ही हेजेमनी स्थापित की गई है। दूसरे शब्दों में आधिपत्य का आशय लोगों के विचार तथा अभिवृत्ति में है, परिवर्तन, परिवर्तन से है एवं साम्यवाद मूल्यों को समाज में स्थापित करने से है, ठीक है। तो आधिपत्य कैसे स्थापित होता है, एक छोटी सी आपको मैं एग्जाम्पल देता हूँ। एक जो श्रमिक होता है ना, मिल में जो काम कर रहा है, मिल में एक श्रमिक मजदूर एक काम करता है, वो क्या सपने देखता है? वो सपने देखता है कि एक दिन मैं भी अपनी मिल खड़ी करूंगा, मैं भी एक दिन मालिक बनूंगा। अब जब मजदूर खुद ये सपने देख रहा है कि मैं पूंजीपति बनूंगा एक दिन, वो क्या क्रांति करेगा पूंजीपतियों के खिलाफ? तो ये कल्चरल हेजेमनी है, कल्चर उसके दिमाग में बैठ गया है ऐसा कि जो ये पूंजीपति है ये अच्छे है और मुझे भी पूंजीपति बनना है, तो वो कभी क्रांति की बात नहीं सोचेगा। आधिपत्य कहाँ है? आधिपत्य हेजेमनी कहाँ है? आधिपत्य का केंद्र नागरिक समाज है, ना कि अर्थव्यवस्था या राज्य। जबकि मार्क्स के विचारों के अनुसार तथा लेनिन ने जिसे सोवियत संघ में प्रयोग किया, वे आधिपत्य को आर्थिक और राजनीतिक रूप में देख रहे थे। ठीक है, आधिपत्य क्यों, हेजेमनी क्यों? आधिपत्य का मूल उद्देश्य साम्यवाद की प्राप्ति तथा पूंजीवादी आधिपत्य का समाज में विनाश करना है। आधिपत्य के द्वारा क्या किया जाएगा? साम्यवाद को हम प्राप्त कर सकते हैं। कम्युनिज्म जो मार्क्सवाद का एक उद्देश्य है, उसको हम आधिपत्य से प्राप्त करके पूंजीवाद को खत्म कर सकते हैं। इसलिए ग्राम्शी ने समाज पर इस आधिपत्य को स्थितियों का युद्ध कहा है। अतः यहां पर ग्राम्शी ने पूंजीवादी विकसित देशों में साम्यवाद लाने के लिए पहले सभ्य समाज पर आधिपत्य का समर्थन किया है। लेकिन स्वाभाविक रूप से शासन प्रणाली को तो समाज की सहमति के जो आपका स्वाभाविक रूप से अगर देखें तो शासन प्रणाली तो समाज की सहमति के द्वारा ही चलती है। इसको ही वो स्थितियों का युद्ध कहता है जिसे आधिपत्य का केंद्र समाज होगा, जिस, जिसमें आधिपत्य का केंद्र समाज होगा। आधिपत्य किसके द्वारा लाया जाएगा? ग्राम्शी के अनुसार आधिपत्य बुद्धिजीवियों के द्वारा लाया जाएगा। बुद्धिजीवी भी दो प्रकार के होते हैं, आपने इस चीज को मैंने पहले ही बता चुका हूं आपको। बुद्धिजीवी भी दो प्रकार के होते हैं, पहला होता है परंपरागत बुद्धिजीवी और दूसरे होते हैं ऑर्गेनिक बुद्धिजीवी, संगठित बुद्धिजीवी जिन्हें बोला जाता है। तो दो प्रकार के हैं। ऑर्गेनिक क्या है? ऑर्गेनिक बुद्धिजीवी ही क्रांति लाते हैं। परंपरागत ये जो धर्म धर्म को मानने वाले हैं या फिर पुजारी वगैरह है, इनके द्वारा क्रांति नहीं आएगी, ऐसी बात करते हैं ग्राम्शी, मैं नहीं बोल रहा हूँ, ठीक है।
संगठित बुद्धिजीवी से ग्राम्शी का अभिप्राय है कि ये एक वर्ग के लोग होते हैं जिनका उद्देश्य समाज में परिवर्तन लाना होता है। ग्राम्शी ने इटली के साम्यवादी दल को संगठित बुद्धिजीवी के रूप में स्वीकारा। अब देखो दोस्तों, दो प्रकार के बुद्धिजीवी है। ऑर्गेनिक जो इंटेलेक्चुअल है, संगठित बुद्धिजीवी है, वो दोनों के हैं, पूंजीपतियों के भी है और मजदूरों के भी है। पूंजीपतियों के बुद्धिजीवी क्या करते हैं, ऑर्गेनिक बुद्धिजीवी पूंजीपतियों की सभ्यता को बढ़ाने की कोशिश करते हैं। अभी देख, आपने देखा होगा कैसी मार्केट व्यवस्था बन गई है, कंज्यूमरिज्म जिसे उपभोक्तावाद की संस्कृति, ये मजदूरों ने थोड़ी फैलाई कि आपको ऐसी में रहना है, आपको ये करना है, आपको वो करना है, आपको इतना कंफर्टेबल लाइफ दी जाएगी। तो ये संस्कृति किसकी है? ये पूंजीपतियों की है और ये पूंजीपतियों के ऑर्गेनिक इंटेलेक्चुअल ने अपनी हेजेमनी स्थापित की है समाज के ऊपर। वैसे ही मजदूरों के भी होते हैं, ठीक है। मजदूरों के जो ये उनके अंदर चेतना भरते हैं कि आपके ऊपर शोषण हो रहा है। कार्ल मार्क्स उसका एक उदाहरण है, ग्राम्शी उसके एक उदाहरण है, आपके स्टालिन, लेनिन, ये सारे के सारे मजदूरों के ऑर्गेनिक इंटेलेक्चुअल माने जाएंगे, ठीक है। तो ये दो प्रकार के इंटेलेक्चुअल ये दोनों में होते हैं, पूंजीपति में भी और श्रमिकों में भी। मार्क्स के अनुसार राज्य पर सदैव आर्थिक रूप से प्रभुत्वशाली वर्ग का नियंत्रण होता है। मार्क्स क्या बोलते हैं कि राज्य के ऊपर किसका नियंत्रण होगा, जिसके पास इकोनॉमी होगी, जिसके पास आर्थिक पावर होगी, एवं राज्य का बने रहना राज्य की बाध्यकारी शक्ति पर आधारित होगा। यानी राज्य तब तक बना रहेगा जब के जब तक उसके पास अथॉरिटेरियन, जब उसके पास बाध्यकारी शक्ति हो तब तक राज्य बना रहेगा। अगर वो खत्म होगी तो राज्य खत्म हो जाएगा, ठीक है। मार्क्स के इसी मूल सिद्धांत को आर्थिक निर्धारणवाद कहा जाता है। Economic determinism, determinism, economic determinism, इसको बिल्कुल याद रखना है। ये क्वेश्चन यहाँ से हर बार घुमा फिरा के कहीं भी आपसे पूछा जा सकता है। इसी को बोला जाता है आर्थिक निर्धारणवाद, जिसके अनुसार राज्य एक परजीवी संस्था है जिसका मूल आधार है अर्थव्यवस्था। अब देखो इनके कुछ आलोचक भी हुए हैं। वैसे तो बहुत बड़ा कॉन्सेप्ट है ग्राम्शी का, पूरी की पूरी इनकी बुक है, उसमें से मैंने ये नोट्स आपके लिए बनाए हैं तो वही आपको बता रहा हूँ। पूरा तो नहीं यहाँ पे इनकी थ्योरी को रख पाऊंगा, एक एक थ्योरी के ऊपर पूरा लेक्चर लग जाएगा। तो आलोचना जोसेफ फेमिया के अनुसार ग्राम्शी के सिद्धांत में शक्ति के वितरण तथा मूल्यों की वैधानिकता के मध्य स्पष्ट संबंध का अभाव है। ठीक है, शक्ति का वितरण क्या होगा, मूल्य क्या होगी, उसकी वैधानिकता मतलब उसकी लेजिटिमेसी क्या होगी, उसके उसमें कोई इन्होंने स्पष्ट संबंध नहीं बताया है। ग्राम्शी ने यह माना है कि विभिन्न वर्गों के दृष्टिकोण में आपसी सहमति का निर्माण किया जा सकता है।
ठीक है, जो विभिन्न प्रकार के पूंजीवादी है या फिर श्रमिक है उनके बीच भी आपसी सहमति बनाई जा सकती है, तो जरूरी नहीं क्रांति ही लानी है, सहमति के द्वारा भी ये काम हो सकता है। तो ये ग्राम्शी ने, ग्राम्शी ने खुद माना है। ग्राम्शी ने सामाजिक स्तरीकरण को अपरिहार्य व सभी के लिए लाभप्रद माना है, जबकि ये पश्चिमी समाजों का त्रुटि, त्रुटिपूर्ण मूल्यांकन है। स्तरीकरण मतलब स्ट्रेटिफिकेशन कर दिया, स्टेजेस उन्होंने उसमें बना दी है, जो कि पश्चिम में आप बिल्कुल भी उसको आप देख नहीं सकते हैं, नहीं होता है, हालांकि इंडिया में है। ग्राम्शी के अनुसार विकसित पूंजीवादी देशों में क्रांति सभ्य समाज के माध्यम से होगी, लेकिन यदि जर्मनी का उदाहरण देखा जाए तो इस संकल्पना में हमेशा संदेह रहा है कि दल सदैव क्रांति के लिए तत्पर रहेगा, क्योंकि जर्मनी में समाजवादी दल ने क्रांति को पीछे छोड़ दिया था। इटली के विश्लेषण में भी ग्राम्शी स्पष्ट नहीं है, क्योंकि वो क्रांति के सिद्धांत विकसित पूंजीवादी देशों के लिए ही देते हैं, लेकिन इटली के संदर्भ में भी ये स्वीकार, इटली के संदर्भ में ये भी स्वीकार करते हैं कि इटली में क्रांति पूंजीवाद के अल्प विकास के बावजूद होगी, यानी अगर वहां पे अल्प विकास भी है ना, फिर भी वहां पे क्रांति होगी। जिस प्रकार इटली में फांसीवादी व्यवस्था का आधिपत्य हुआ, इससे भी ये संदेह होता है कि साम्यवादी क्रांति का वास्तविक रूप में समाज परिवर्तन द्वारा संभव है, क्योंकि यह सामाजिक परिवर्तन दीर्घकालिक प्रक्रिया होगी। तो कंक्लूजन में देख लेते हैं, ग्राम्शी के विचार प्रिजन नोटबुक, प्रिजन नोटबुक्स, जो पहले ही आपको बोला मैंने 3000 पृष्ठों में और, अ, 30 नोटबुक इसको बोला जाता है, में वर्णित है, जिसमें अनेक विचार परस्पर अव्यवस्थित व बिखरे हुए प्रतीत होते हैं, क्योंकि ग्राम्शी ने कभी समग्र लेखन नहीं किया। एक साथ इन्होंने नहीं लिखा कि पेज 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 वाइज या फिर, अ, अ, अलग-अलग टॉपिक के ऊपर इन्होंने मिक्स कर दिया है। अतः विचारों में अस्पष्टता स्वाभाविक है। इसके बावजूद ग्राम्शी के विचारों से प्रभावित होकर नव वामपंथ का विकास हुआ। लैटिन अमेरिका के प्रसिद्ध क्रांतिकारी अर्नेस्टो ची गुवेरा ने कहा कि पूरे विश्व में साम्यवादी क्रांति के लिए सोवियत संघ का मॉडल अपर्याप्त है, अतः अलग-अलग देशों में परिस्थितियों के अनुसार क्रांति के लिए अलग-अलग मॉडल होने चाहिए। तो दोस्तों ये था पूरा का पूरा इंटरप्रिटेशन ग्राम्शी की थ्योरी की। ग्राम्शी क्या बात करते हैं, किस प्रकार से ये नियो मार्क्स, मार्क्सिस्ट, अ, माने जाते हैं, क्रिटिकल थ्योरी की नींव इन्होंने कैसे रख-, रखी। तो I hope आपके लिए ये वीडियो बहुत ही लाभदायक होगी। Thank you, thanks for watching.